चलिए दोस्तों आज हम लोग HRC PH with trapping device के साथ पढ़ाएंगे यानि कि जो HRC PH जो connected होगा वो trapping device है अब यह trapping device होता क्या है यह trapping device जो होता वाद circuit breaker से connected होता है यानि कि जब फ्योज उड़ी जाता है यानि मल्ट हो जाती है तो यह उपर के उड़ चला जाता है जिसे गारण circuit breaker ब्रेक कर देता है यानि कि एक तरह का यह circuit breaker यह operation है तो चलिए आज हम लोग देखते हैं कि किस तरह से होता है कि सबसे पहले बात कि यहां पर एक ceramic body होती है यह हम लोग ceramic body ले लिए है कि सेरामिक body में आपका दू इंडिकेप लगा हुआ है एक इंडिकेप के पी धर है कि दूसरा इंडिकेप धर है दू इंडिकेप लगा हुआ है और यह इंडिकेप के साथ आपका plugger है यह आपका connected है यानि यह plugger आपका circuit breaker से connected हुआ यहां पर circuit breaker आपको लगा हुआ है ठीक है इसके साथ यह plugger लगा हुआ है प्लगर में ही आपका फ्योजिंग अलिमेंट लगा वाड़ाता है और chemical charge इसी में लगा वाड़ाता है यानि कि यह आपका यह आपका chemical charge है और यह हमारा फ्योजिंग element है अब इसी में हमारा tungsten element यह लगा वाड़ाता है यह हमारा tungsten element अब हम लोग क्या करता है कि in cape के साथ ठीक है और दो silver का element हम लोग लगा देते हैं यह silver का element है यह हम लोग यहाँ पर लगा दे रहे हैं दो ठो यह दो silver element एक यह हो गया दूसरा यह हो गया तो silver का element है इसमें हम लोग लगा दिया है यह हमारा plugger है कि यह हमारा कर्श्ट क्सान है आपका काम यह ट्रिपिंग ड्रिवाइस क्या होता है कि जब हाइक करन फ्रों होने लगता है तो यह अप और की वर मुप कर जाता है काम होता है इसको उते इसको ट्रिंग ड्रहाइस हम्भोगर है नॉन्बल कंडिशन में क्या होता है कि करेंट फ्लो होता है तो थैंसलबर या शिलवर एलेलिमेंट है उसा करेंट फ्लो हो रहा क्यों क्योंकि इसका जो सिलवर का है वह रेसिस्टिविटी मतलब रेसिस्टिविटी इसका बहुत ही लो होता है कंड़क्टिविटी बहुत हाय होता है ठीक है तो करेंट सही से फोलो नहीं होता है किसमें टंगस्टन में टंगस्टन में करेंट फोलो नहीं होता है तो वह मोग TWO क्या करते हैं कि इसमें हीट करते हैं ठेक है एचिंग क्यों प्रइश होता है किसमें टंगश्टन क्यों कि बहुत जादा रेसिस्टीव होता जादा ठीक है लेकिन इस्लिवर उसका जाश उल्टा है तो यह रेसिस्टिव होने के कारण यह पिघलने चालो हो जाता है ठीक अब यह पिघलता कैसी है सुम्हें बता दू कि यहां पर आपका जो फ्यूजिंग अलिमेंट लगा हुआ है यह आप देख रहे हैं यह फ्यूजिंग अलिमेंट आपका केमिकल चार्ज जो भी है ठीक है उसके साथ मल्ट होने लगता है और यहां पर एक्सप्लोजन फिल जाता यानि कि फिलने लगता है और इस कंडिशन में यह जो प्लगर है वह मूब करने लगता है अब की ओर प्रक्यों ठीक और इस तरह से जो सर्किट है मतलब यह इस तो यह चीज हमारा इसमें काम होता है अब इसमें इसको हम लोग को निखना कैसे हो चीज हम लोग देखेंगे तो निखने के लिए हम लोग क्या करेंगे सब्सक्राइब देख लिए कि पहले इसका क्नश्टक्शन के बारे में निखेंगे यह Construction बना होगा इस तरह से है उसके बाद इसका उप्रिसन के बारे में निखेंगे है कि यह चीजए निखने से पखले ऐप जान लिए तो अभी यह को जाने कि यहीज में होता क्या है कि इसे कला सब्सक्राइब करेंट करह justify कि इन दोर drought किर धूरी ध्त तो सिस्टम में यहां पर सड़ средies मोरेक। नाषिके पास लगा हुआ है ओक्या जाता है ओपीं ओजाता है और हमारा कोश्टली एकुप्मेंट बच जाता है तरह से काम होता है यहां पर पूरा सिस्टम ही ही above है इसको रगर डेजाइन करते हैं लो करेंट के लिए यहां रोकरेंट के लिए सुटव। यहां पर इस जो सर्किर ब्रेकर है वह सस्ता होता है इसलिए हम लोग यहां पर यूज करते हैं लेकिन यह जान ले कि इसका हानी यह भी है कि इसमें फ्यूज का जो ऑप्रेशन है ठीक है परतेक ऑप्रेशन के बाद इसको हम लोग को चेंज करना पड़ता है यही इसका हानी है यानि कि इसमें रिप्लेस्मेंट का टाइम ज्यादा होता है क्योंकि बार बार हमको चेंज करना पड़ेगा और इसका पुरण देख रहे है तहो इसका सर्किट है यह आपका complex in nature है यह जि़ा सर्किट आप देख रहे है यह आपका complex in nature है यानि complex तरह का है इस तहले हम लोग इसका widely यह उचल्छ नहीं करते हैं तो अब हम लोग निखना कैसे है वो चीज हम लोग ध्यान देते हैं तो चलिए निखने के लिए मैं बता दूँ कि इसमे निखने के लिए क्या करना होगा देखीं मैं बताते होगा इट कंसिस्ट और फे सेरमिक बोड़ी मैं बताया कि यहाँ ध्यान दिए यह आपका सेरामीक बोड़ी तो आप दिख रहे हैं यह पूरा आपका सेरमीक बोड़ा यांनि कि प्लॉगर जो जुड़ा हुआ है देखें सा्ट अन्यत्स को बाता है कि एक साथ करनेटेड और यहां पर फ्यूजिंग ऐसासरुजिंग ऑफ्यूजींग अलिमेंट ऐसे कि its के सेलेंट कि दीद दर्सा किया है यहां पर इलिमेट मेंट हर्unta होगा से इस तरह से理icing एलिमेट हमारे निखना से अब इतना तो हम लोग देख लिए अब इसका operation कैसे निखना है वो देखिए मैं बता है कि नॉर्मल condition में current फोलो होने लगेगा सिर्माल लेमेंट में क्योंकि current का जो मतलब silver element का जो resistivity होता है वो बहुत ही low होता है तो इसमें current कि और यहां पर जो टंगस्टन उसके रहे हैं current not फोलो थो टंगस्टन यानि टंगस्टन में current flow नहीं होगा क्योंकि वे बहुत ही high resistivity nature होता है मैं बता चुका हूं लेकिन फोल्ट कंडिशन में क्या होता है silver element मतलब मल्ट होने लगता है यानि कि यह जो फोल्ट का element आप ये जो देख रहे हैं इतिकर इसमें transform होने लगता तो कि इस कंडिशन में क्या होता है कि पिदे एलिमेंट जो है व चारज होने लगता और वह मल्ठ होने लगता है कि तो क्या होता है नहीं फिर 그냥 हम लोकह को अगषा हो मतलब यहां पर जहर रिलागे इस निकलने लगता है वहार ठीक है और इस कंडिशन में जो यह प्लगर है यह प्लगर देखने है यह प्लगर उपर की तरफ मूप करने लगता है ठीक है और सरकीट को ब्रेक कर देता है और इस कंडिशन में जो सर्कीट ब्रेकर है वह ब्रेकर करता है सर्कीट को और त्रिफेस जो सोर्स है या लोड है या कुछ भी आपका जो एकुप्मेंट लगा हुआ है वह हमारा प्रोटेक्ट हो जाता है तो यह ही इसका मेन वर्किंग है अगर हम फिर से हम और फिङर से देखें तब यह özky है यह आपका दो ऑटेट अध definition में क्या हो रहा है कि करेंट फ्लोब और इसमेंinki यह अच्छा सॉपरीट हो रहा है यहां पे पेड़ कर्यों हो रहा है यहां पर अर्षरोंप श्र केंग के यहां दो मौपानम के क्या है कि आहां से करने हैं कर देसे पर हो सब्केड़ है सब्सक्राइब कर देता है और यह जो फिन सब्सक्राइब लगा वह ओपन हो जाता है इस तरह से कुपमेंट हमारा बच जाता है तो यह हमारा इसका मेन वर्किंग है चलिए दूस्तों थैंक्यू